सारी खुदाई एक तरफ और नावी की रुई एक तरफ रोज सुब़ जब हम सोकर उठते हैं तो ऐसा लगता है कि साला आपो नीच बेढ़ है कहते हैं इस पर एक भारी भरकम रीसर्च भी हुए है जिसे साल 2009 में विएना युनिवर्सिटी अप टेक्नोलोजी के जोर्ज इस्टेन हाउजर ने पब्लिस किया था जोर्ज का कहना था कि वो रोज नहाते दोते अपना सरीर साफ करते पर फिर भी दूसरे दिन उनकी नाभी में रूई आ जाती जिससे परिशान होकर जोर्ज ने इसकी तेह तक जाने की सोची जिसके लिए उन्होंने तीन साल तक अपनी नाभी में मिलने वाली रूई जमा की जोर्ज ने 503 सेंपल इकठा किया और जब उनका वजन किया तो वो एक ग्राम भी नहीं था जोर्ज का कहना था कि वो जिस दिन जिस रंग के खपड़ा पहनते उस दिन उसी रंग की रूई उनकी नाभी में मिलता इसलिए जोर्ज ने एक दिन सफेद सूती की सर्ट पहनी और दूसरे दिन उनकी नाभी में जो रूई मिली उसका केमिकल टेस्ट किया तो पता चला कि उन्होंने जो सर्ट पैनी थी उसका फैब्रीक और जो रूई उनकी नाभी में मिला है वो दोनों एक ही था लेकिन नाभी में जो रूई मिला था उसमें धूल, डेट सेल्स और पसीना भी पाया गया जिससे यह निसकर्स निकला कि जिसके नाभी में रूई ब अब धकेलते हैं जिससे वो रेसे नाभी के अंदर जमा होकर रुई का सक्ल ले लेते हैं अब कितने लोगों के नाभी के अंदर रुई बनती हैं नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ और वीडियो पसंद आया ना तो वीडियो वो लाइक ठुक के अपने दोस्तों में सेर करो और पुन्य के भागी बनो और यूट्यूब की दुनिया में गोते खाते हुए हमारे चैनल पर पहली बार आये हो तो वो जो लाला ला सब्सक्राइब बटने उसे फोड़के बगल वाली गंटी दबा लो तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक इस चैनल पर बहुत माल पड़ा है जाओ जाके मज करूड़